नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम नाटककार प्रसाद जयशंकर प्रसाद के ऊपर वीडियो लेकर आ रहे हैं। साथियों, बारह नाटक उनके हैं और काफ़ी ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। इनके जो प्रकाशन वर्ष है साथियों, उसको मैं साझा कर लेता हूँ। सबसे पहले सज्जन नाटक आया उनका 1910 में। इस नाटक की कथा वस्तु क्या है, इसके ऊपर हम बात करेंगे, ठीक है। और करुणालय नाटक साथियों, करुणालय को एक प्रकार का गीति नाट्य माना जाता है, तो इसको नाटक और काव्य संग्रह दोनों में ही रख सकते हैं, ठीक है। तो उन क्या कथा वस्तु है इसकी, इसको भी हम काव्य संग्रह नहीं, एक प्रकार का कथानक है इसमें साथियों। तो गीति नाट्य है, संवाद को गेय शैली में रखा जाता है, मतलब गाय गा कर इसको हम प्रस्तुत कर सकते हैं मंच पर, ठीक है। तो गय शैली में होता है, गाने के लायक जो पंक्तियाँ होती हैं साथियों इस नाटक की, तो गीति नाट्य बोला जाता है उसको। तो करुणालय उन्नीस सौ तेरह में आया और एक प्रकार का काव्य भी है ये। प्रायश्चित उन्नीस सौ तेरह, राजश्री उन्नीस सौ चौदह, विशाख उन्नीस सौ इक्कीस, अजातशत्रु उन्नीस सौ बाईस, जन्मेजय का नागयज्ञ उन्नीस सौ छब्बीस, कामना उन्नीस सौ सत्ताईस, स्कंदगुप्त उन्नीस सौ अट्ठाईस, एक घूंट उन्नीस सौ उनतीस, चंद्रगुप्त उन्नीस सौ इकतीस और ध्रुव स्वामिनी उन्नीस सौ तैंतीस। इन नाटकों में प्रसाद की नाट्य कला क्रमशः विकसित होती गई। साथियों, सभी के सभी नाटकों के प्रकाशन वर्ष याद कर लीजिए या लिख लीजिए, फिर याद कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहता है प्रसाद के नाटकों का प्रकाशन वर्ष। क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, या तो कथा वस्तु याद कर लेते हैं जो मुख्य पात्र, लेकिन प्रकाशन वर्ष भी साथियों याद करना बहुत अनिवार्य है, पूछा जाता है परीक्षा में, ठीक है साथियों। तो ये मत आ, समझ के चलिए कि पिछली परीक्षाओं में मास्टर कैडर की प्रकाशन वर्ष नहीं पूछा गया है किसी नाटक का, तो इस बार भी नहीं पूछा जाएगा। साथियों, कैंडिडेट बहुत ज़्यादा हैं और परीक्षा को टफ से टफ, कठिन से कठिन बनाने का प्रयत्न रहेगा मास्टर कैडर वालों के द्वारा, ठीक है साथियों। तो अभी हम पहला नाटक जो उन्नीस सौ दस में आया था उनका सज्जन नाटक, इसके ऊपर हम बात कर लेते हैं। सज्जन का कथानक महाभारत से लिया गया है, पहले तो इसको नोट डाउन कर लीजिए जी, ठीक है। किसमें से लिया गया? महाभारत से। इसमें युधिष्ठिर की सज्जनता दिखाई गई है। दुर्योधन पांडवों का अहित करने के लिए कर्ण शकुनी, दुर्योधन पांडवों का अहित करने के लिए, उनका नुकसान करने के लिए कर्ण शकुनी, शकुनी मामा थे ना दुर्योधन के, वही आदि को साथ लेकर द्वैत सरोवर के समीपवर्ती वन में मृगया खेलने आता है। गंधर्वराज चित्ररथ नम्रता पूर्वक उसे वन में मृगया करने से रोकता है। कौन रोकता है? गंधर्वराज। दुर्योधन नहीं मानता, युद्ध होता है, दुर्योधन बंदी बनाया जाता है। वन के दूसरे भाग में स्थित पांडव समाचार पाकर दुर्योधन को छुड़ाने का निश्चय करते हैं। इस प्रकार दुर्योधन की सज्जनता से दुर्योधन की रक्षा होती है, ठीक है, माफ करेगा। इस प्रकार युधिष्ठिर की सज्जनता से, मतलब जब युद्ध वगैरह नहीं हुआ था महाभारत का, उससे पहले सज्जन ही तो थे, मित्र ही थे आपस में ना, मतलब चाचे तायों के बच्चे। तो सज्जनता, मतलब युधिष्ठिर जो है सज्जन रूप से रक्षा करता है, दुर्योधन की रक्षा होती है दुर्योधन की। नाटक के में, नाटक में प्राचीन पद्धति के अनुसार नांदी पाठ, मंगलाचरण, भारत वाक्य देखे गए हैं। बीच बीच में पात्रों का पद्यवत संवाद भी मिलता है, मतलब गए शैली में लंबे लंबे स्वगत कथन भी हैं। शास्त्रीय दृष्टि, दृष्टि से यह एक एकांकी रूपक है। तो साथियों नाटकों के भी नौ दस प्रकार माने जाते हैं, उसमें से रूपक हम कह सकते हैं। तो एक प्रकार का एकांकी भी इसको हम कह सकते हैं साथियों। तो जो कथा है, जो पात्र है, उसको आप देख लीजिए, ठीक है। युधिष्ठिर ने सज्जनता वाला कार्य किया है, जहाँ पर दोस्ती जैसा कार्य किया है, तो दुर्योधन की रक्षा होती है और गंधर्व राज जो है वो बन, बंदी बना लेता है दुर्योधन को कि जहाँ पर आप मृग्या नहीं कर सकते हैं, ठीक है, वन में आकर। तो ये कथा है साथियों, लिख लीजिए, विषय वस्तु जितना बता रहा हूँ और प्रकाशन वर्ष भी आपने लिख लेना है। साथियों अगला नाटक है साथियों प्रायश्चित, ठीक है, इसका प्रकाशन वर्ष ऊपर दिया गया था, आप नोट डाउन कर लीजिएगा। तो इसमें जो कथा है उसको पढ़ना बहुत अनिवार्य है साथियों। इस प्रायश्चित नाटक में जयचंद के मूर्खतापूर्ण कुचक्र के कारण पृथ्वीराज का अंत दिखाया गया है। साथियों जयचंद कौन था पता है ना, राजस्थान में थे ये। तो जय जयचंद जो है प्रकार का छोटा मोटा राजा था जो कि पृथ्वीराज के शासन के ही अधीन था और इसी ने मोहम्मद गौरी को भारत आकर पृथ्वीराज पर आक्रमण करने का बहाना लगाया था, या जो बोल सकते हैं कि आदेश दिया था, एक प्रकार का सुझाव दिया था कि पृथ्वीराज पर आकर आप आक्रमण करिए, जय राजा अच्छा नहीं है। तो अंत में जयचंद को संयोगिता की याद आने से ग्लानि होती है, वह गंगा में कूद क, कूद पड़ता है। इसमें नांदी पाठ, प्रस्तावना, भारत भरत वाक्य, पद्य में संवाद आदि कुछ नहीं है, ठीक है। प्रायश्चित नाटक, तो नाटक के दृष्टिकोण से अधिक अधिक ज़्यादा सफल नाटक तो नहीं कहेंगे, लेकिन फिर भी इम्पोर्टेंट पात्र आप जरूर लिख लीजिएगा। पृथ्वीराज और जयचंद की कथा है इसमें। आगे साथियों पढ़ते हैं अगला नाटक कल्याणी परिणय। कल्याणी परिणय एक अच्छा नाटक है। इतिहास प्रसिद्ध चंद्रगुप्त मौर्य और सेल्यूकस की कहानी है। साथियों ऐसे प्रश्न ही तो पेपरों में बनते हैं। एक प्रश्न साथियों जहां पर बन रहा है कि कल्याणी परिणय में किसकी कथा है, तो किसकी कथा है? चंद्रगुप्त मौर्य और सेल्यूकस की, ठीक है। आगे क्या बोला जा रहा है कि युद्ध में सेल्यूकस हार जाता है और वह अपनी पुत्री कार्नेलिया, जिसको कल्याणी भी कहा गया है नाटक में, कार्नेलिया का विवाह जब विवाह सम्राट चंद्रगुप्त से कर देता है। कार्नेलिया के विवाह से अभ्य पक्षों का कल्याण होता है, इसलिए वह कल्याणी है। चंद्रगुप्त नाटक इसी का परिवर्धित रूप है, अगला रूप कह सकते हैं, ठीक है। चंद्रगुप्त नाटक को अगला रूप भी कहते हैं इसी नाटक का, कल्याणी परिणय का। ये भी प्रश्न बन जाता है कि चंद्रगुप्त नाटक किस परिवर्तित नाटक का रूप है, तो कल्याणी परिणय का है, ठीक है साथियों। इसमें नांदी पाठ है, अंत में प्रशस्ति रूप में भारतीय मंगल विधान की झलक है, संवाद भी हैं, चरित्रों का पूर्ण विकास नहीं दिखाया जा सका है, जहाँ पर मतलब अच्छे अच्छे प्रकार से जो करैक्टर हैं उनको प्रस्तुत नहीं किया जा सका है, लेकिन फिर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट नाटक है। साथियों, अगला नाटक है करुणालय। करुणालय की कथा वस्तु क्या है उसको पढ़ लेते हैं। करुणालय में हरिश्चंद्र और विश्वामित्र के प्रसिद्ध पौराणिक आख्यान का आधार लिया गया है। साथियों, हम कह सकते हैं कि पौराणिक आधार पर लिखे गए नाटक भी उन्होंने लिखे। किसने? प्रसाद ने, क्योंकि प्रसाद के नाटकों ही तो पढ़ रहे हैं साथियों हम। तो प्रसाद का एक नाटक है करुणालय, इसको काव्यों में भी रखा गया है। गीति नाट्य है साथियों, हरिश्चंद्र और विश्वामित्र की प्रसिद्ध पौराणिक आख्यान के आधार पर कथा है। इसमें अयोध्या नरेश हरिश्चंद्र, कहाँ का राजा था हरिश्चंद्र? अयोध्या का, ठीक है। अयोध्या नरेश हरिश्चंद्र नौका बिहार के समय आकाशवाणी द्वारा स्मरण दिलाने दिलाए जाने पर पुत्र रोहित की बलि की आज्ञा देते हैं। क्या करते हैं अयोध्या नरेश? क्या करते हैं? हरिश्चंद्र नौका विहार के समय आकाशवाणी द्वारा स्मरण दिलाए जाने पर पुत्र रोहित की बलि की आज्ञा देते हैं। रोहित भागकर ऋषि अजीगर्त के जहाँ जाता है, वहाँ सौ गायों के बदले में ऋषि पुत्र शुनहे शेप को बलि के लिए खरीद लाता है। वशिष्ठ यज्ञ कर्म कराने के लिए प्रस्तुत होते हैं, ठीक है। वशिष्ठ यज्ञ जो है यज्ञ कर्म करवाने के लिए प्रस्तुत होते हैं। इसी समय विश्वामित्र अपने पुत्रों सहित आकर यज्ञ रोक लेते हैं। एक दासी वस्तुतः विश्वामित्र की पत्नी है और शुनःशेप जिसका पुत्र है अकस्मात वहां आ जाती है। दासी को मुक्ति मिलती है और बलि का प्रश्न समाप्त हो जाता है। इसमें नांदी, भारत वाक्य, प्रस्तावना आदि कुछ नहीं। वस्तुतः यह एक गीति नाट्य है। इसमें चित्रगत विशेषताओं चित्रगत विशेषताओं के चित्रण की ओर प्रसाद की प्रवृत्ति मुड़ी है। तो साथियों, वीडियो की श्रृंखला तीन है जी, आपको बता ही चुके हैं वीडियो भाग तीन। और आपको बता दें साथियों कि वीडियो भाग चार में बाकी के हम नाटक साझा करेंगे, लेकिन इस वीडियो में अंतिम जो नाटक रखेंगे हम राज्यश्री है। इसका प्रकाशन वर्ष हमने ऊपर करवाया आपको, तो याद कर लीजिएगा, साथ में लिख भी लीजिएगा। इसकी कथा वस्तु और इसके पात्रों के बारे में हम बता रहे हैं। राज्यश्री में प्रसिद्ध वर्धन राजवंश की कुमारी वर्धन, साथियों हर्षवर्धन था ना जिस राज्य से, ठीक है, जिस काल में, उसी काल की, उसी राजवंश की कुमारी है। राज्यश्री का चित्रांकन किया गया है। नाटक का आधार हर्षचरित, चीनी यात्री ह्वेन च्वांग का ऐतिहासिक विवरण इसमें देखने को मिल जाता है, ठीक है। जो नाटक का आधार है वो कौन सी कथा है? हर्षचरित। किसको लिखा है इसने? बाणभट्ट ने लिखा है साथियों, ठीक है। चीनी यात्री को ह्वेन च्वांग हुए हैं, जिनको हेन सांग भी बोला जाता है, उनका ऐतिहासिक वर्णन इस नाटक में देखने को मिल जाता है। और राज्यश्री कौन है साथियों? वो हर्षवर्धन जो वर्धन काल के हैं उनकी बहन है, ठीक है। तो जो कुमारी वही हुई ना, वर्धन जो राजवंश है वहाँ की कुमारी, मतलब वहाँ की बेटी, ठीक है। तो आगे क्या लिखा जा रहा है? कनौज का राज राजा ग्रह बर्मन राज्यश्री का पति है। कौन है? कनौज का राजा ग्रह बर्मन राज्यश्री का पति है।
अभी जहाँ शादी हुई, कनौज राजवंश में शादी हुई है, तो वहाँ का जो राजा है ग्रह बर्मन, माफ़ करिएगा ग्रह वर्मा, वो राज्यश्री का पति है। वह मृग्या खेलने, मृग्या मतलब शिकार खेलने जाता है। मालव नरेश देवगुप्त छल से उसकी हत्या कर देता। कौन हत्या कर देता? मालव, मालवा, ठीक है ना, मालव नरेश देवगुप्त उसकी हत्या कर देता है। किसकी? ग्रह वर्मा की, जो राज्यश्री का पति है। राज्यश्री वंदनी बनाई जाती है। राज्यवर्धन प्रतिकार लेने आता है। देवगुप्त मारा जाता है। राज्यवर्धन मतलब उस समय का जो कोई राजा होगा वर्धन काल का, ठीक है। देवगुप्त मारा जाता है। इस बीच भिक्षु शांति देव विकट घोष बनकर राज्यश्री को कारागार से मुक्त करा लेता है। विकट घोष राज्यवर्धन की भी हत्या कर ला कर डाल कर डालता है। अब राज्यश्री विकट घोष के पंजे में पड़ जाती है। तो साथ ही जिसको ही राज्यवर्धन ने विकट घोष मतलब जिस राज्यवर्धन ने विकट घोष को राज्यश्री को छुड़ाने के लिए भेजा था, छुड़ा लेता है, लेकिन बाद में राज्यवर्धन की हत्या कर देता है विकट घोष नाम का शख्स, ठीक है। तो अब राज्यश्री विकट घोष के पंजे में पड़ जाती है। वह उस पर अत्याचार करना चाहता है। उसका आर्तनाद सुनकर परिव्राजक दिवाकर मित्र उसकी रक्षा करता है। हर्षवर्धन राज्यश्री को ढूंढता है, ठीक है, और ढूंढता हुआ वहीं पहुंच जाता है। राज्यश्री चिता में कूदकर प्राण प्राण दे देती है, प्राणांत कर करना चाहती है, ठीक है, प्राण मतलब प्राणों का अंत करना चाहती है। राज्यश्री चिता में कूदकर प्राणांत करना चाहती है। हर्षवर्धन हर्षवर्धन के समझाने पर वह जीवन धारण करना स्वीकार करती है। अंत में दोनों बौद्ध हो जाते हैं, मतलब बौद्ध धर्म को स्वीकार कर लेते हैं, ठीक है साथियों। तो अंत में क्या कहा गया है, नाटक मुख्यतः ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित है। विकट घोष और सूरमा कल्पित पात्र हैं, मतलब कल्पना के आधार पर पात्र हैं, वास्तव में ऐसे कोई पात्र थे नहीं वर्धन काल के समय। प्रारंभ में नंदी पाठ और अंत में भारत वाक्य भी हैं, भरत वाक्य भी हैं, पद्यात्मक संवाद हैं पर अपेक्षाकृत कम हैं, मतलब कम है रखे गए हैं बाकी नाटकों के अलावा, ठीक है। तो राज्यश्री के दूसरे संस्करण में एक अंक और बढ़ाकर अनावश्यक विस्तार किया गया है, मतलब बेमतलब इन नाटक को आगे बढ़ा दिया गया है। नांदी पाठ भी उसमें से निकाल दिया गया है और राज्यश्री में प्रसाद की नाट्य कला प्रौढ़ता की ओर उन्मुख हुई है। संपूर्ण नाटक में केवल राज्यश्री का चरित्र ही पूर्णतः प्रस्फुटित हो सका है। घटनाओं की तीव्रता के कारण अन्य पात्र विकास नहीं कर सके। तो ये नाटक भी सफल नाटक नहीं हम कहेंगे ज़्यादा इसे, लेकिन फेमस तो है ही राज्यश्री का प्रकाशन वर्ष और साथियों इसमें जो पात्र हैं और थोड़ी बहुत कथा जो आप याद कर लीजिएगा जो हमने अभी पढ़ाई है, इसमें जो मुख्य पात्र हैं और राज्यश्री को बंदी बना लिया जाता है, देवगुप्त मारा जाता है, ठीक है। राज्यवर्धन परिवार छुड़ाने का प्रयत्न भी करता है, लेकिन विकट घोष उसको छुड़ा भी लेता है राज्यवर्धन के कहने पर, लेकिन बाद में विकट घोष ही राज्यवर्धन की हत्या कर देता है। ठीक है साथियों, तो ये कथा है कुल मिलाकर, पात्र ज़्यादा नहीं है, याद कर लीजिएगा पात्रों को, थोड़ी बहुत कथा बनाकर खुद ही इसको लिख डालिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में साथियों, एक भाग और लेकर आएंगे, बाकी के नाटक हम उसमें शेयर करेंगे आपके साथ, क्योंकि चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त और ध्रुव स्वामिनी जिसमें सबसे अधिक प्रश्न पूछे जाते हैं उसको हम डिटेल से पढ़ने वाले हैं। ठीक है साथियों, मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो का भाग तीन कैसा लगा, वीडियो का चार भाग लेकर आएंगे, उसमें भी नाटक रखने वाले हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, धन्यवाद।